हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कॉटन की पहचान कैसे करते हैं दोस्तों कॉटन को पहचानने का सबसे आसान तरीका है कॉटन राख बन जाता है जलने के बाद जिसे हम छाई भी करते हैं जबकि दूसरे कपड़े राख नहीं बनते वह प्लास्टिक के जलने जैसा बिहेब करने लगते हैं तो आज हम लोग एक एक्सपरिमेंट करने वाले हैं जिसमें हम देखेंगे इन में से कौन सा प्योर कॉटन है मैं यहाँ पर दो तरह का कॉटन लिया हूँ पहला प्योर देसी कॉटन और दूसरा सिंथैटिक कॉटन मैं इन दोनों कॉटन को अब जलाने जा रहा हूँ और अब देखते हैं क्या होता है मैं सबसे पहले प्योर कॉटन को जलाने की कोशिस करता हूँ कि अब शब जब चारे बारे कि आरे खिल्ड़र जब हिए झाई तर राखरा थां तर बादे का रहरा था हुशित हुआ जब कुछ वाल धुद्ट सान प्रबादा पिल्ड़र अधिंध जो से लगशा जड़ टूब अखिए दोस्तों आप देख सकते हैं जब मैं सिंथेटिक कॉटन को जलाने की कोशिस कर रहा हूं या प्लास्टिक के जलने के जैसा भी हिप कर रहा है कर रहा हूं झाल we फला जब चाने कर दो कर दोड़ साह रहा है दोस्तो, जैसा हमने प्रेडिक्ट किया था बिल्कुल वैसा ही हुआ है। आप देख सकते हैं, प्योर कॉतन बिल्कुल राग बन गया है। जैसा हमने गेस किया था, सिन्थाटिक कॉतन प्लास्टिक के जलने के जैसा बिहेव कर रहा है। सेम एक्स्पेरिमेंट हम कपड़ों के साब भी कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं या कॉटन है या नहीं है अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले